नमस्ते, ये चार साल पहले की बात है। मैं मेरे बेटे को लेके गई थी नर्सरी में एडमिशन के लिए, लेकिन वो दसवीं कक्षा में एडमिशन के लिए बोल रहा था क्योंकि उसका एक कजिन भैया दसवीं क्लास में पढ़ते थे। ये बहुत एब्सर्ड है, राइट? कैसे आप क्लास टेन में एडमिशन करवा सकते हो किसी का जब वो नर्सरी से क्लास नाइन तक नहीं पढ़ा हो? पर अब वही काम trading में करते हो। जब आप trading में आते हो पहले दिन से ही आप चाहते हो कि पैसा बने, और इस चक्कर में आप क्या करते हो, आप इंट्राडे करना चालू कर देते हो क्योंकि आपके पास तो कैपिटल कम है। तो कैपिटल कम होने की वजह से आप पोजिशनल या फिर स्विंग में इतना प्रॉफिट देख नहीं पाते हो। आप देखते हो कि इंट्राडे में तो जल्दी प्रॉफिट बन सकता है। आप बिना सीखे बिना समझे मार्केट को इंट्राडे में trading करना चालू कर देते हो। तो आप मुझे बताइए, आप अगर क्लास टेन में डायरेक्टली एडमिशन नहीं ले सकते, वो अगर आपको एब्सर्ड लग रहा है, तो फिर आप फर्स्ट दिन से इंट्राडे trading जो सबसे हार्ड trading है वो करना कैसे चालू कर सकते हो? इंट्राडे में ट्रेड करने के लिए जो डिसिप्लिन लगेगा, जो माइंडसेट लगेगा, मार्केट का जो एक्सपीरियंस लगेगा, वो तो आपके पास नहीं है। तो फिर आप मुझे बताओ, आपको फर्स्ट डे से इंट्राडे करना चाहिए या फिर इस वीडियो में मैं जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाली हूँ वो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके उसके बाद एक्सपीरियंस ला के फिर इंट्राडे में आपको trading करना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं beginners को कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी चाहिए Stock Market में trading करने के लिए। पहली बात, आप पोजिशनल लोगे या फिर स्विंग trading करोगे, आप कौन सा Time frame में ट्रेड करोगे वो आपको डिसाइड करना है based on your time, based on your availability. तो आपके पास अगर दिन में टाइम है तो फिर 60 मिनट्स Time frame देखा करो। आपके पास अगर इतना टाइम नहीं है तो डेली Time frame में देख सकते हो। आपको अगर डेली में भी टाइम नहीं मिलता है तो वीकली वंस आप टाइम निकाल के वीकली Time frame में भी देख सकते हो। तो सब छोड़ छाड़ के trading में नहीं आना है। आपके पास जो दिन में सब काम करके जो टाइम बचा है उसको ही लेके आना है trading में और धीरे धीरे वो इम्प्रूवमेंट लाना है। तो Time frame तो हमने डिसाइड कर लिया बेस्ड ऑन द अवेलेबिलिटी. अब ट्रेड करें क्या, इंडेक्स में ट्रेड करें या फिर स्टॉक्स में ट्रेड करें? इंडेक्स में ट्रेड करने के लिए आपको फ्यूचर में पोजीशन लेना पड़ेगा, जो beginners लेवल में कभी नहीं लेना चाहिए। आपको सिर्फ और सिर्फ स्टॉक्स में ट्रेड करना चाहिए, और वो भी कौन सा स्टॉक्स, ओनली निफ्टी 50। क्योंकि आप अगर बहुत सारे स्टॉक्स देखना चाहोगे तो कोई भी स्टॉक्स का आप रिदम नहीं पकड़ पाओगे। हर एक स्टॉक्स का एक रिदम होता है, वो रिदम आपको समझना होता है। वो रिदम तभी समझेगा जो एक ही स्टॉक्स आप बार बार देखोगे, डे इन डे आउट देखोगे, तो हर एक स्टॉक्स का आपको पता चल जाएगा कि इसका मार्केट में मूवमेंट कितना होता है, इसका डेली में कितना मूवमेंट होता है, इसका वीकली में कितना मूवमेंट होता है। कुछ स्टॉक्स बहुत वोलाटाइल होता है, कुछ स्टॉक ज्यादा वोलाटाइल नहीं होता है। हर एक स्टॉक का ट्रू रेंज अलग अलग होता है, तो वो आपको फाइंड करना पड़ेगा। वो आपको तभी समझ में आएगा जब आप कुछ स्टॉक्स, लिमिटेड स्टॉक्स को आप day in and day out देखोगे। तो बेस्ट है निफ्टी 50 का स्टॉक्स देखने के लिए beginners लेवल में, क्योंकि वो बहुत ज्यादा ट्रेडेड स्टॉक्स है एंड वो बहुत ज्यादा अपसाइड मूवमेंट या फिर डाउन साइड मूवमेंट नहीं करता। लाइक डे में 20-30% कभी अप चला गया, 20-30% कभी डाउन चला गया। ऐसा नहीं होता है निफ्टी फिफ्टी स्टॉक। और आप प्रॉफिट के मकसद से trading मत स्टार्ट कीजिए पहले दिन से, क्योंकि आप मार्केट को समझोगे, मार्केट को टाइम दोगे, तभी लॉन्ग रन में मार्केट में टिक पाओगे। Otherwise it's very very difficult to even stay in the market for few years. अब बात करते हैं स्ट्रैटेजी की सेटअप। तो आपको जो भी सूट करता है, कोई भी सेटअप, कोई भी स्ट्रैटेजी आप लेके उसमें बैक टेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे भी हम एक स्ट्रैटेजी की बात करेंगे, लेकिन आप अपने हिसाब से भी जो भी आपको सूट करता है वो उसमें आप बैक टेस्ट करो। और मैं जो स्ट्रैटेजी बताऊंगी उसमें मैं सेटअप बताऊंगी, एंट्री कैसे लेना है, स्टॉप लॉस कैसे लेना है और टारगेट कैसे डिफाइन करना है, सब कुछ बताऊंगी। तो ये स्ट्रैटेजी को भी आप बैक टेस्ट कर सकते हो। तो मैं ये स्ट्रैटेजी बैंक निफ्टी में दिखाने वाली हूँ, लेकिन सेम स्ट्रैटेजी आप निफ्टी फिफ्टी का कोई भी स्टॉक्स में अच्छे से अप्लाई कर सकते हो और बैक टेस्ट कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं। तो स्ट्रैटेजी स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ पॉइंट बताना चाहती हूँ। आप अगर डेली Time frame में एंट्री कर रहे हो तो फिर पहले वीकली Time frame में आपका सेटअप आएगा। तो आपको सेटअप देखना है वीकली Time frame में, अगर आपका एंट्री हो रहा है डेली Time frame में। अगर आपका 60 मिनट्स में एंट्री हो रहा है तो आपको सेटअप देखना है डेली Time frame में। तो सेटअप के लिए हमें क्या करना है, बहुत सिंपल है, एक 50 SMA लगा देना है। 50 SMA लगा के हमें देखना है कि स्टॉक्स का मूवमेंट हायर Time frame में अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है या फिर साइडवेज ट्रेंड है। तो ये हो गया अप ट्रेंड, अगर ऊपर जा रहा है स्लो, ये हो गया डाउन ट्रेंड और ये हो गया साइडवेज ट्रेंड। तो आपको देखना है कि अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है या फिर साइडवेज ट्रेंड में है। उसके हिसाब से आपको स्टॉक सिलेक्ट करना है, क्योंकि आप स्टॉक्स में पोजिशनल या फिर स्विंग trading के लिए सिर्फ लॉन्ग पोजीशन कर सकते हो, मीन्स बाई कर सकते हो। तो आपको जो भी स्टॉक्स में अप ट्रेंड मिले इन 50 SMA, वो स्टॉक्स को आपको पिक कर लेना है। जैसे कि बैंक निफ्टी में हम देख सकते हैं यहाँ से हमारा स्टॉक्स का अप ट्रेंड है, तो यहाँ पे मैं एक पॉइंट लगा देती हूँ कि यहाँ से हम लोग यहाँ तक का अभी तक भी बैंक निफ्टी में वीकली Time frame में अप ट्रेंड है। ये हो गया मेरा सेटअप। तो ये दोनों वर्टिकल लाइन के बीच में ही हम लोग ट्रेड करेंगे going in a lower time. तो मैंने वीकली Time frame में सेटअप देख लिया, अब मैं जाऊंगी डेली Time frame में entry, exit and stop loss के लिए। तो ये रहा बैंक निफ्टी का डेली टाइम। तो बैंक निफ्टी में हम यहाँ से यहाँ तक का ट्रेड देखें। तो Trade Setup में क्या होगा, एंट्री में क्या होगा। वीकली में हमने सेटअप देख लिया कि 50 SMA अप होना चाहिए। अब डेली में भी 50 SMA अप होना चाहिए। This is the first criteria. There are some criteria. Second criteria, RSI less than 30। This is my second criteria कि RSI नीचे जाएगा। ये कौन सा RSI मैं यूज कर रही हूँ, ये 5 पीरियड RSI मैं यूज कर रही हूँ। आप 15 पीरियड RSI आपको अगर सूट करता है तो वो भी आप यूज करके देख सकते हो। मैं यूज कर रही हूँ 5 पीरियड, इसलिए मैं यहाँ पे 5 पीरियड लगाई हुई हूँ। थर्ड एंट्री क्राइटेरिया होगा। एंट्री क्राइटेरिया क्या होगा, एक अच्छा वाला bullish candle. This should be a bullish marubozu candle और some bullish engulfing candle. This candle should be very strong. और वो अगर 50 SMA के पास हो, 50 SMA के सपोर्ट लेके वो हो, then it will be very good. So 50 SMA है ऐसा और यहाँ पे बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न हुआ है, वो होगा हमारा एंट्री पॉइंट। अगर 50 SMA थोड़ा सा दूर है, थोड़ा सा दूर है तो भी चलेगा, that based on your broader market. तो स्टॉक्स में कभी होगा कि स्टॉक्स में 50 SMA थोड़ा दूर है लेकिन निफ्टी अभी 50 SMA से बाउंस कर रहा है, तो वो स्टॉक्स में भी एंट्री हो सकता है। So that's based on broader market. लेकिन हम लोग पकड़ के चलेंगे कि 50 SMA के पास ही वो होना चाहिए, ये बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न। तो ये हो गया हमारा थ्री एंट्री क्राइटेरिया। अब एंट्री कहाँ पे ले, ये तो हमारा क्राइटेरिया हो गया, ये आप लिख लीजिए। एंट्री होगा वो जो बुलिश कैंडल है उसका क्लोज, इसका क्लोज में हमारा एंट्री होगा और हमारा स्टॉप लॉस होगा, हम लोग पिवोट लो फाइंड आउट करेंगे, पिवोट लो वो हमारा स्टॉप लॉस होगा। हम ये बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न के नीचे भी स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या हो सकता है इसके लिए स्टॉप लॉस हिट भी कर सकता है, बट पिवोट लो में लगाएंगे तो स्टॉप लॉस हिट करने का प्रोबेबिलिटी थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन इसमें रिस्क टू रिवॉर्ड भी थोड़ा कम होगा, लेकिन स्टॉप लॉस भी हिट कम होगा। तो हम लोग लेके चलते हैं कि पिवोट लो में। और हमारा एग्जिट पॉइंट क्या होगा, एग्जिट पॉइंट होगा हम लोग ट्रेल करते रहेंगे, हर एक ग्रीन कैंडल बनेगा ऐसा माराबुजो या फिर engulfing candle pattern, bullish candlestick pattern जो बहुत स्ट्रॉन्ग है वो कैंडल बनेगा, उसका लो होगा हमारा स्टॉप। तो हर एक कैंडल्स का लो हमारा स्टॉप लॉस बनते रहेगा। जब भी वो लो ब्रेक करके कोई कैंडल क्लोज करेगा उसमें एग्जिट हो सकता है, या फिर वो लो टच करने से भी एग्जिट हो सकता है। आप अगर मार्केट के सामने पूरा दिन नहीं हो तो आप बस स्टॉप लॉस लगा दो इसका लो, जब भी ये टच करेगा एग्जिट हो जाएगा। लेकिन आप अगर मार्केट के सामने हो थोड़ा नीचे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस देके उसका क्लोज के लिए भी वेट कर सकते। तो चलिए देखते हैं ऐसे स्ट्रैटेजी में हम लोग को कहाँ कहाँ एंट्री मिल रहा है, कहाँ कहाँ हमारा स्टॉप लॉस हिट हो रहा है और हमारा एग्जिट क्या बन रहा है। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे तो एक एंट्री बनेगा, ये वर्टिकल लाइन पे ही एक एंट्री है क्योंकि आरएसआई नीचे आया है, नीचे आके फिर ऊपर जा रहा है, 50 SMA अप है और ये बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न 50 SMA के पास ही बनाया हुआ है, तो यहाँ पे हमारा एंट्री होगा। लेकिन एंट्री सबसे अच्छा होता अगर ये ऊपर बनाता, जैसे ये वाला कैंडल, ये कैंडल में एंट्री ज्यादा अच्छा होता क्योंकि ये 50 SMA के ऊपर जाके क्लोज किया है, लेकिन यहाँ पे भी एंट्री हो सकता है। तो यहाँ पे एक एंट्री होगा, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस होगा और हम मार्केट को राइट करेंगे। देखते हैं ये वाला एंट्री में प्रॉफिट हुआ है कि नहीं। इधर एक स्टॉप लॉस रहेगा, फिर यहाँ पे हम स्टॉप लॉस दे देंगे, फिर यहाँ से मूवमेंट आई, यहाँ पे एक स्टॉप लॉस होगा, फिर यहाँ पे एक स्टॉप लॉस होगा। तो हमारा स्टॉप लॉस इधर हिट हो जाएगा। हमने एंट्री इधर लिया है और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा। So this is the first number is the profitable trade. So ये मेरा प्रॉफिटेबल ट्रेड रहा। सेकंड ट्रेड देखते हैं। सेकंड ट्रेड होगा, देखिए इसके बीच में कोई भी ट्रेड नहीं आया क्योंकि थर्टी के नीचे नहीं गया। सेकंड ट्रेड होगा ये वाला। मैं अभी थोड़ा सा कंजर्वेटिव trading ही दिखा रही हूँ कि आर एस आई थर्टी टच कर रहा है क्योंकि ये beginners के लिए है, तो ये इसमें थोड़ा सा कंजर्वेटिव ट्रेड ले रही हूँ। ये है थर्टी में टच किया। अब यहाँ पे मेरा एंट्री होगा, this will be my entry, this will be my stop loss. फिर स्टॉप लॉस को राइट करेंगे इधर, फिर ये स्टॉप लॉस को इधर भी दे सकते हैं, यहाँ पे ब्रेक कर जाएगा स्टॉप लॉस, तो नो प्रॉफिट नो लॉस में ये निकल जाएगा। तो इसको हम लोग कैलकुलेट नहीं कर रहे क्योंकि ये नो गेन नो लॉस में निकलेगा। सेकंड एंट्री देखते हैं। देखिए यहाँ से मार्केट डेली में नीचे हो गया, फिफ्टी एस एम ए से डाउन चला गया, तो यहाँ पे कोई भी हमारा बाई एंट्री नहीं होगा। वीकली में तो अप था लेकिन डेली में डाउन हो गया, तो हम लोग वेट करेंगे जब तक ये डेली में भी अप नहीं होता, मीन्स फिफ्टी एस एम ए के ऊपर नहीं जाता। तो हम अभी भी वेट कर रहे हैं, अभी ऊपर चला गया, यहाँ से ऊपर गया। अभी हम लोग वेट करेंगे थर्टी टच करने में। थर्टी टच किया, ऊपर गया, लेकिन एंट्री कहाँ पे होगा? यहाँ पे एंट्री नहीं होगा क्योंकि ये ऊपर क्लोज नहीं दिया, ये बेरिश कैंडल है, तो ये ऊपर अगर क्लोज देता तो बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न होता, तब हमारा एंट्री होता। हमारा एंट्री बनेगा यहाँ पे, यहाँ पे भी एक एंट्री हो सकता है, यहाँ पे भी एक एंट्री हो सकता है। पकड़ लेते हैं कि सेकंड कैंडल में एंट्री है। मेरा स्टॉप लॉस किधर होगा? यहाँ पिवोट लो में मेरा स्टॉप लॉस होगा। उसके बाद हम ट्रेल करेंगे स्टॉप लॉस इधर, ट्रेल करेंगे स्टॉप लॉस इधर, और यहाँ पे हमारा निकल जाएगा। तो हमारा एंट्री इधर हुआ है, यहाँ पे एग्जिट हुआ है, तो थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ है इसमें। तो यहाँ पे भी एक एंट्री हुआ है, लगा लेते हैं यहाँ पे वर्टिकल लाइन। यहाँ पे भी कोई एंट्री नहीं है क्योंकि मार्केट साइडवेज है। यहाँ पे फिफ्टी एस एम ए के हिसाब से मार्केट साइडवेज है, अभी तक कोई एंट्री हुआ नहीं है। तो हमारा तीन एंट्री बना था, देखते हैं। फर्स्ट एंट्री में प्रॉफिट अच्छा बना, सेकंड एंट्री में नो लॉस नो प्रॉफिट में निकल गया, और थर्ड एंट्री में थोड़ा सा प्रॉफिट बना। तो ये मैंने एक सैंपल दिखाया, entry criteria, exit criteria, stop loss criteria, setup criteria सब दिया। तो इसके हिसाब से भी आप स्ट्रैटेजी को टेस्ट कर सकते हो। और ये टेस्ट करना है आपको कौन सा स्टॉक्स में, निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स में, थोड़ा बड़ा Time frame के लिए। तो बैक टेस्ट तो कर ली, अभी बारी है paper trading. ये paper trading होता है Forward Testing. तो बैक टेस्ट हो गया, वो स्ट्रैटेजी आपको अगर sixty to seventy percent winning ratio दे रहा है तो उसमें आपको Forward Testing करना है। वो करना है कोई भी paper trading प्लेटफॉर्म में जो आप एक वर्चुअल मनी से कर सकते हो। तो ये आपको करना है कुछ दिनों के लिए to get use to it in the live market with the virtual money. तो इसमें अभी तक क्या हुआ, अभी तक हमने स्ट्रैटेजी को टेस्ट किया और एक हैबिट फॉर्म किया कि लाइव मार्केट में हम इसको कैसे करके यूज कर सकते हैं। इसके बाद बारी आती है साइकोलॉजी। तो ये साइकोलॉजी कब टेस्ट होगा, जब आप अपना रियल मनी से मार्केट में कुछ ट्रेड्स लोगे। तो इसको शुरू करना है कम अमाउंट से। ऐसे अमाउंट आप डिसाइड करना है जिसको लॉस करने में आपका डे टू डे लाइफ में हैम्पर नहीं होगा, तो जो आप इजीली लूज करने के लिए तैयार हो, ऐसा ही मनी आपको लाना है Stock Market में for your experience, for learning and to get the राइट माइंडसेट। और ये याद रखना है, ये जो आप इनिशियल फेज में ये मनी आप डिप्लॉय कर रहे हो मार्केट में, ये प्रॉफिट के लिए नहीं है, ये आपका लर्निंग के लिए आप इसको मार्केट में ला रहे हो। जैसे कोई भी प्रोफेशन में देखिए, आप अगर इंजीनियरिंग कर रहे हो तो आपको चार साल पढ़ाई में लगाना है। आप अगर डॉक्टर बनने जाओ तो फाइव ईयर से ज्यादा तो आपको एमबीबीएस करने में ही लगा देना है। लेकिन Stock Market में आप आते हो फर्स्ट डे से ही पैसा अर्न करने के लिए, ऐसा Stock Market में भी नहीं चलता है। इसको भी बिजनेस की तरह, प्रोफेशन की तरह लेना है कि इसमें भी स्टडी करना है, आपको जानना है मार्केट कैसे काम करता है और उसके बाद ही आप इसमें इसको प्रोफेशनली हैंडल कर पाओगे। तो बैक टेस्ट और फॉरवर्ड टेस्ट करना क्यों है? बैक टेस्ट और फॉरवर्ड टेस्ट में आपको पता चलेगा कि आपका स्ट्रेटेजी का रिवर्ट टू रिस्क रेशियो क्या है, आपका स्ट्रेटेजी का एंट्री पॉइंट, एग्जिट पॉइंट और स्टॉप लॉस पॉइंट क्या होना चाहिए, उसको आप थोड़ा सा ट्विक कर सकते हो। आपका सेटअप को आपके हिसाब से थोड़ा सा ट्विक कर सकते हो। ये सब आप backtesting और Forward Testing में करो, जो मार्केट का ट्वेंटी परसेंट का लर्निंग है। बाकी एट्टी परसेंट लर्निंग क्या है? बाकी एट्टी परसेंट है साइकोलॉजी। जब आप अपना मनी लगाओगे मार्केट में तभी आपका साइकोलॉजी टेस्ट होगा। तो कौन सा स्ट्रैटेजी आपको पिक करना है कि ये स्ट्रैटेजी मैं लाइव मार्केट में टेस्ट कर सकती हूँ, ऐसा स्ट्रैटेजी जो आपको sixty to seventy percent winning ratio दे और minimum two S to one R R they, reward to risk ratio. आप, आप अगर पचास रुपए मार्केट में रिस्क कर रहे हो तो आपको मिनिमम हंड्रेड रुपीज गेन आना चाहिए। तो आप अगर ये फॉलो करो, सिर्फ ये दोनों रूल कि आपका स्ट्रेटेजी का R R two is to one होना चाहिए और आपका विनिंग रेशियो sixty to seventy percent होना चाहिए, तो फिर आप प्रॉफिटेबल रहोगे। और इसीलिए आपका स्ट्रैटेजी अच्छी भी हो तभी भी आप मार्केट में इनिशियल स्टेज में लूज करने वाले हो, क्योंकि तब आपका एट्टी परसेंट तभी भी एक्सपीरियंस नहीं है, साइकोलॉजी एक्सपीरियंस नहीं है। तो इसीलिए ज्यादा पैसा मार्केट में मत लाओ। ये हमेशा याद रखना, मार्केट में अगर क्विक प्रॉफिट के माइंडसेट से आ रहे हो तो मार्केट ज्यादा दिन आपको टिकने नहीं देगा। ये एक मैराथन है, ये कोई स्प्रिंट नहीं है। जो ये मैराथन में टिक पाएगा वही आगे बढ़ पाएगा। फिफ्थ पॉइंट, कोई टिप्स, कोई कॉल्स एंटरटेन नहीं करने। जो आपको कॉल करते हैं कि हमारा strategy 90 to 100 percent winning ratio है, वो पूरा बकवास है। एक बहुत ही सक्सेसफुल प्रोफेशनल का भी 60 से 70 परसेंट से ज्यादा विनिंग रेशियो नहीं होता। और जो सेबी रजिस्टर्ड नहीं है वो कॉल्स या फिर टिप्स दे भी नहीं सकते इन अ लीगल वे। तो जो बिजनेस ही इलीगल है उसमें प्रॉफिट की उम्मीद ही क्यों करनी। अब बारी है आपकी स्प्रेडशीट की, आपकी एक्सेल शीट की। ये है आपका trading journal. आप जो भी ट्रेड ले रहे हो वो एक एक्सेल शीट में मेंटेन करना है। आपका एंट्री, आपका सेटअप, आपका एंट्री क्राइटेरिया, आपका एंट्री पॉइंट, आपका स्टॉप लॉस अगर हिट हुआ तो स्टॉप लॉस, आपका प्रॉफिट, ये सब कुछ मेंटेन करना है एक एक्सेल शीट में। और उसको आपको मंथली एक बार रिव्यू करना है कि आपने कहीं एंट्री मिस तो नहीं कर दिया, कि आपने जो स्ट्रेटेजी डिफाइन की थी उससे अलग जाके कोई एंट्री तो नहीं ले ली, आपने जो स्टॉप लॉस डिफाइन किया था उसको आपने मेंटेन किया या फिर स्टॉप लॉस हटा दिया। आपने जो प्रॉफिट सोचा था कि ये मेरा प्रॉफिट टारगेट होगा, उसे पहले प्रॉफिट ले ली, ये सब कुछ पता चल जाएगा आपका trading journal से। और आपको अगर लॉस हो रहा है तो वहां पे आपको एक पैटर्न दिख जाएगा कि किस वजह से कौन सा वो जगह है जहां पे वो सुधार लाने से आपका trading में सुधार आएगा, वो आपको trading journal बता देगा। जो सबसे बड़ा मिस्टेक है वो है beginners पहले दिन से ही प्रॉफिट कमाना चाहते हैं without even learning, without even understanding how market works, the ins and outs of the market, the strategy, the mindset, the psychology. Even आपका psychology भी चेंज करना होगा आप अगर प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो। मार्केट कोई सेपरेट नहीं है लाइफ से। लाइफ में आप जैसे डिसीजन लेते हो, लाइफ में जैसे आप आउटलुक रखते हो, वैसा ही मार्केट में भी आउटलुक आपका दिखेगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपका माइंडसेट क्या है, क्योंकि उसके हिसाब से ही आपका trading होगा और उसके हिसाब से ही आप मार्केट को देखोगे। तो have a positive mindset always in life, तो मार्केट में भी आपको पॉजिटिव ही रिजल्ट मिलेगा। तो मार्केट को समझो, सीखो और जो भी स्टेप्स हमने बताया वो फॉलो करो। You will definitely see a remarkable change in how you see the market. Happy trading, bye bye.